अस्सलाम वालेकुम eight class how are you are you fine eight class बच्चों साइंस का हमारा जो चैप्टर है चैप्टर नंबर सिक्स तक हमारा कंप्लीट हो गया है। यहाँ तक हमारे फ़र्स्ट टर्म है। आज हम लोगों ने चैप्टर नंबर फाइव की अगेन रिवीजन स्टार्ट करनी है chapter number five chemical reactions की। इसमें फ़र्स्ट पेज पे तो आप लोगों ने फार्मूलाज याद करने हैं वाटर हाइड्रोजन ऑक्सीजन का, उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड का हाइड्रोजन का, ये सारे फार्मूलाज आप लोगों ने करने हैं। इसके बाद टॉपिक आ जाता है केमिकल रिएक्शंस केमिकल रिएक्शंस क्या है? कि केमिकल रिएक्शन में जो चीज़ों का जलना मीन्स के कोयला, कुदरती गैस, मीथेन वगैरह का एक केमिकल रिएक्शन की एग्जांपल है। इसमें जो केमिकल रिएक्शन है, chemical coal is carbon exist in solid state and is blessed in colour कि इसमें बता रहे हैं जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो एक बेरंग बेबू बेजायका गैस है। इसी तरह उसकी जो कार्बन है वो सी ऑक्सीजन ओ टू के साथ केमियाई खसूसियात से बिल्कुल मुख्तलिफ़ हैं। और इसके बाद इसमें बता रहे हैं कि कार्बन का एक एटम और ऑक्सीजन को टू जब एटम को मिलाएँगे तो कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा सी ओ टू, ठीक है। इसके बाद हमने देखा था रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट्स क्या हैं कि substances which take part in chemical reaction are called reactants हैं, अशिया जो केमिकल रिएक्शन में हिस्सा लेती हैं रिएक्टेंट्स कहलाती हैं। और उसके बाद जो वो केमिकल जिसके नतीजे में एक अशिया बनती हैं and those which are formed are result जिनका रिजल्ट निकलता है वो क्या कहलाते हैं, वो क्या कहलाते हैं, प्रोडक्ट्स कहलाते हैं। एंड then फिर इसकी एग्जांपल बताई गई है मेथीन के साथ कि मेथीन और कार्बन डाइऑक्साइड और पानी बनते हैं सी एच फोर और ओ टू ऑक्सीजन। ये इसके साथ एटम लगा के ऑक्सीजन के अगर ओ ऑक्सीजन के टू एटम और सी होगा कार्बन का एक तो क्या बनेगा कार्बन डाइऑक्साइड। और इसी तरह वाटर का बताया गया है कि ऑक्सीजन के टू मालिक्यूल्स होंगे और हाइड्रोजन होगा तो इसके नतीजे में पानी बनेगा, ठीक है। और इसके साथ आप लोगों ने ये इसमें बताया गया है केमिकल रिएक्शंस का। देन हमारे टॉपिक आ जाएगा applications of chemical reaction. Chemical reactions में केमिकल रिएक्शन का क्या इतलाक है, एप्लीकेशन क्या है, तो उसमें जलने का अमल, रिस्पिरेशंस एंड फोटोसिंथेसिस की केमिकल रिएक्शंस जो हमारे इन्वायरमेंट में होते हैं वकूफ़ पज़ीर होते हैं। उसमें जो ऑक्सीजन है वो उसके पिस्टन का बताया गया है कि जब उसके पिस्टन पर प्रेशर डलता है तो गाड़ियों में हरकत पैदा होती है, ठीक है। ये तो बताया गया है कि कैसे केमिकल रिएक्शंस में चीज़ों के बनने से जो हमारी गाड़ियाँ चलती हैं, उसके बाद जो उसके बाद हमारे जो किचन में जलने वाली गैस है, हीट से खाना पकाया जाता है, कारखानों में जो हीट से वो डिफरेंट किस्म के जो चीज़ें इस्तेमाल करके तो वो सारी चीज़ें बनते हैं केमिकल रिएक्शंस के थ्रू। देन है जो कि सारा जो प्रोसेस है वो फोटो पौधों में कैसे होता है कि पौधों में ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस में प्लांट कार्बन डाइऑक्साइड वाटर और प्रोड्यूस ग्लूकोज ऑक्सीजन, ये सारा अमल क्या बनाते हैं, ग्लूकोज बनते हैं और सूरज की रोशनी और सब पिगमेंट ग्रीन कलर का जो पिगमेंट पाया जाता है प्लांट्स में क्लोरोफिल की मौजूदगी में प्लांट्स अपनी खुराक को हासिल करते हैं। ये सारे इक्वेशंस बताई गई हैं कि सी O two plus C H two O, sunlight और क्लोरोफिल, इस तरह प्लांट्स अपनी खुराक को तैयार करते हैं। इस सारे टॉपिक में ये बताया गया है, उसमें प्लांट्स का रिस्पिरेशन का अमल बताया गया है कि प्लांट्स में रिस्पिरेशन का जो अमल होता है उसके नतीजे में सारे जो कार्बन डाइऑक्साइड और पानी बनते हैं, ये आपने केमिकल इक्वेशन करनी है। Then हमारा यहाँ तक आप आज आप लोगों ने टॉपिक करना है, होमवर्क में आप लोगों ने एप्लीकेशंस ऑफ केमिकल रिएक्शंस ये वाला टॉपिक लिखना है, बाकी आप लोगों ने यहाँ तक सारा लेसन याद करना है, ठीक है।